नमस्कार, Lunar Astro में आपका स्वागत है, आज के जो टॉपिक है वो है 8th house Lord, बाकी सारे घरों में कैसा काम करता है, ये जो series है ये एक बहुत perspective series है, जिसमें आपको, जब मैं 1st house प्ला रहा हूं, तो मेरा focus सारा 1st house में है, आज जब मैं 8th house प्लाँगा, तो मेरा सारा focus 8th house के perspective मे आठवे घर का मालिक जब बारग रू में जा रहा है, उनका क्या रोल है, वो कौन से manager है, उनके हाथ में portfolio कैसा है, तो आठवे घर का एक portfolio है, आपको लगातार धीरे धीरे decay करना, आपको लगातार troubles हैं, जैसे कि एक particular research है कि जो गेहूं है, जो इसमें पर बीट आता है, इतन खराब कर गया है कि उसके ने जो protein होता है, वो ब्रेक अप ही नहीं होता है, तो धीरे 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 वीट खाने के ऐसे आपको बाड़ी में troubles आते हैं, लगातार जो लोग दूद पीते हैं, उनको ही जो भी countries सबसे ज़्यादा milk consuming हैं, डेरी प्रोडक्स consuming हैं, उनको ही सबसे अगर आप कभी भी कोई ऐसे troubles देखेंगे आपकी life में या फिर आपकी family के ने जो chronic चलते आ रहे हो, जो बहुत टाइम से हैं, तो वो आटवा घर दिखाता है, पर पता है क्या है, यही घर ना एक इसका brilliant side में आपको बाच बताऊंगा, क्या होता है, एक cycle है, यह chain है, उस chain को break करने लिए कभी कभी कोई पैदा होता है, कभी कभी ना वहां से मुक्ति दिलवाने लिए कोई पैदा होता है, तो देखेगा उसका आटवे गणा brilliant मिलेगा, उसका आटवे गर का मालिक brilliant मिलेगा, और बहुत powerful मिलेगा, जो कई लोगो मोक्ष या मोक्ती परदान करता है कहीं चाहे वो गरीभी से मिलता है और इसका ने दूसरे घर डीप की मैणे पीदा हूआ है कई ऊकने दुबाने वाला मिलेका का माले उचा बैठा हो बली हो ऐसा वक्ति अपने पूरे कुल को तारता है लेकिन आठ्वी घर का माले बहुत बुली बंठा होता होता है तो फΟू पने पूराने और लोग को 9 अगर आपको यकीन ना होना इतने भी इंटर्स रिसर्चर्चर्स एं ऐसे लोग हैं जिन्होंने पाथ-ब्रेकिंग काम किया हो तो आठवगर बहुत स्ट्रॉंग मिलता है पर हर चीज का प्राइस है हर चीज का वाली है यह आठवगर ना खुद को मारना पड़ता है खुद क आप उस स्टेज में आ जाए कि आपको दुनिया की परवाह होनी बंद हो जाए कि कोई क्या सोचेगा अच्छा बुरा गलत सही जैसे कि आप देखिए इसी अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं बुरे कमेंट्स आ रहे हैं और उनको यह समझ में नहीं आ रहा कि हमारा प्रस्पेक अपर आ अगल नहीं बता चैप्टर नहीं नहीं यह यह बेसिक्स चाप्टर हैं फर्स्ट हाउस सेंक तर्ड हाउस जब हम बसक्र जाएं कि तब आपको अपर नहीं बेसिक्टिव करें तो प्रेस्पेक्टिव देखना है तैंकि आप देखें सेकेंड हाउस में हर्चीज आक्टिव है कि सुभे चीज आपको मिलेगी शाम तो कंज्यूम करने है फूद हाबिट्स कौन है मून एक्जूम करने ही करने हैं एक्स्ट्रीमली आक्टिव हाउस कोई ऐसा रिसोर्स जो आप उसी टाइम कंज्यूम कर पाएं जिस कोई चीज जब सड़ जाए और वह ट्रांस्फॉर्म हो जाए उसके बाद जब उसको कंज्यूम किया जाए तो वह आठवी घर से बनता है जैसे कि भस्म गोल्ड आक्टिव फॉर्म में निखा सकते तो उसको भस्म के रूप में लिया जाता है बृस्बदी आठवा घर और और वह आपके क्राने के ट्रॉबल्स खतम कर देता हैं में इसल इसलिए चंदी भस्म चंदी पिष्टी- मोती- पिस्टी मोती की भस्म इसलिए धिसलिए इसलिए खतम करने के लिए कोई ऐसी बिमारी को यह सा ट्रॉबल खतम करने के लिए जो बहुत टाइम से चलता हुआ रहा हो वह इन आक्टिव फॉर्म में देना होता है जिस तरीके से अगर आपको कोई भी ख्रोनीक ऌहला के थाबस इंटे़ॉइ लेकिनु जिस जिन आक्टेव होते न उद आपको पता चलता है कि कांच आक्टेव हो गए जूकि कैंशर के से ल करने चालू हो गए टो बहुत टाड़ने एक बनते हैं राग से डुष से विशाद से बहुत सारी और ट्रॉबल से और बॉड़ी चैंसर डवलप कर रही होती है लेकिन एक दिन वह अक्टिव हो जाता है वो जैसे ही अक्टिव होता है उस दिन से आपको लगता है कि अब मेरे को सलुशन की तरफ जाना है और आप डॉक्टर्स के बाद आते हैं लेकिन आठ्विधर की इतनी परिशानी है ना क्रॉनिक वो हमेशा इन आक्टिव फॉर्म मेडिसिन से जाएंगी जैसे होमोपेथिक हैं अगर आप आयरुवेद पर जाएंगे तो रूट्स हैं बहुत टाइम जड़ की बहुत से ट्रबल्स चली जाती है अब अमार के की जड़ पहन लेना यह सारी की सारी जड़ इसका बहुत अच्छा ब्लॉग वेब्साइट के ऊपर और मैंने बहुत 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 और और वीडियो में भी पुता हैं कि आठ्विधर की रिमिरीज के जो व अब जाए की मेडिकल ट्रीटमेंट की मॉडवन मेडिसेंसस के आठ्वा घर chronic troubles को represent कलता है आठव अगर दुआओं और बदुआओं को represent कलता है जो कि आपको chronically मिल रही है तो अगर आठवे घर में अच्छे plants नहीं बेटे हैं benefits नहीं बेटे हैं या कोई ऐसा ग्रह नहीं बेटा है जो आपको support कर पाई या फिर वो पाप कत्री योग में है जैसे कि एक तरफ मंगल है एक तरफ केती है साथवी घर में मंगल आजा नौवे घर में केती हुआ जाए हम्ड हो जाए वो घर तो समझ लीजेगा ऐसा विक्ती ना subconsciously या अपनी chronic troubles को resolve नहीं कर पाईगा पर यही घर जो आपको बहुत मजबूत नहीं है तो बुरा घर नहीं है इसके अंदर ना सर्फ और सर्फ एक ऐसा प्लानेट है जो आपको बहुत मुद्द कर सकता है वह है blessings गुरू क्योंकि जब इसमें गुरू आयाता है तो इसका अब यह है कि आपके पास ना हमेशा कोई नो कोई व्यक्ती रहेगा जो आपका हाथ पक्रेगा और आपको बुलेगा कि मैं आपकी मजब कर नहीं है और मैं इसके deeper meanings पर भी अभी जाओंगा लेकिन आठवे घर के अंदर अगर troubles हो रही है आपको chronic issues आ रहे हैं आप देखिए कि सूरेनर आ जाएं यह घर अपयश का घर है यह घर देश से निकालने का घर है विस्थाप पहने का घर किसी दुसी दुनिया में जाने का घर टाक्सेशन में जो पेनल्टी इस पढ़ती है उनका घर है यह हर वो घर है जो कि कोई नहीं करना चाहता है सूरे शो गुरैंसे टाथा है और सूरे क्या चाहिए सुरे ग्रेंसे गणारि इतर रस नीन सी भी कॉन सी गती पे घ्लावश्य एड़ पह एक लाइन पे घ्लामेंगा वह मैं डिसाइड करूगा या इतनी डिग्री दूर जाओगे तो रेटोग्रेट करूंगे सूरे डिसाइड करता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कोई एक विक्ति पैदा होता है जो एक चेंज ब्रेक करता है। एक इमें ये नौ ग्रहाओं के अंदर नहीं नहीं पास्अ पास्टा इसनी गान्य प्सिर्ण हो जाता है कर दूखोग के दूखा झालक है क्योंकि वो solar systems के path break करके जा रहा होता है उसी तरीके से आपके चार्ट में आठवे घर की जब भी दशा आती है path breaking काम किये जाते हैं लगन की दशा आएगी आप कुछ ने कुछ नेया चालू करेंगे आप निकाल लीजिए देख लीजिए इसी से आपका दो काम होंगे एक तो आपका जो आपको आपको प्रान दशा पता चल जाएगी काम कहा तक हो लगन की महादशा में ये काम होना ही होना ही कुछ ना कुछ नेया चालू करोगे जहां पर लगन बैठा है जो उसका सिगनिफिकेशन है जो उसका पोल्पोलियो है वो लगन की दशा में आठवा घर इन सबसे मुक्ति दिलवाता है और वो पाथ ब्रेक कर लेता है तो जब कभी भी उसकी अंतर दशा आएगी आठवे घर के मालक की अंतर दशा आएगी महाद अशा आएगी जिस तरीके से केतू सूरो सिस्टम से एक्जट करता है उस तरीके से आप भी अपनी सारी दुनिया चोड़ेंगे और कुछ नया चालू करने ज़एंगे के या तो बहुत खुश हो कि करेंगे अब इसमें दोनों चीजें इसके इंदर ताकत नहीं है और अगर ताकत नहीं नहीं है तो सिर्फ फ्रॉस्ट्रेशन होगा दिमाग में आएगा सपने में आएगा और आप कुड़के कुड़ते रहेंगे अंदर-अंदर की और या है दो कि अब इसकी है दो इसका बड़ाल ज्डिकेशन काम है वह को इंदर वह उसका ओस्सकाइ अदर के आश्रम के इंदर उसका लोकेशन इसा है वह पर बहुत बड़ा एक श्रीयंतर एंस्रक्शन है और बनाया गया इस त Ting कि आपको पील होता है कि आपको बहुत साइघ मेडिटेशन होते हैं आप उसी डाइम पिरिड़ पे बिना कुछ करें आप ध्यान में मगन हो देगे आधी घंटे का लेगे वह आधी घंटे का द्यान पूरे दिन की एनरजी बदल देगा आठ वकर रिजॉल्वगादे गादा शुआ कि destructive से होते हैं और झाहु और वह चीजी काहां पर कौन सी चीजी गलत कर रहे है और वो वह प्रोली से जोड़ है किसे स्देघ्ट से जोड़ी होई कर्म से जोड़ी होई फैसे से जोड़ी हो आपको तै लेकिन ना मेडिटेशन के अंदर जब आप जाते हैं तो इसके अंदर एक प्रक्रिया होती है कि जिस दिन आपका सात्वा चक्र खुलता है जो टेंशन होती ही ना बोडी के नेवल के नीचे हमेशना बोडी के अंदर एक टेंशन रहता है वो पता ने चलता लेकिन होता है ले तो बहुत सारा एनलजी एसी लेके बैठा हुआ था उस दिन से रागदोश खतम हो जाता है तो दिमाग में यह करना है नहीं किसी के खिलाफ को किसी को और को देखने के जाए अपने आपको देखे लगते हैं क्योंकि दूसरा गड़ना आइस का है अपने आपको पुरी दुन पढ़ते हैं कि मैं क्या काम करना हूं तो अपने आपको हमेशा पंदेरे में देख पाएंगे यहां पर ऑक्सीजन नहीं है तो इसका रेमेडी किया करवाते हैं कि आप जितने भी सिट्रस फूट्स है औरेंज हो गया लेमेन हो गया वह लगतार पीजिए उससे आपकी अटी ऑक्सीजन होते हैं बाडी के इंदर और उसके लिए आपको स्ट्रें अच्छा लगता है तो जैन्मी लोगों का प्रोम्नेंट के तुल लगन में होता है आठ विकर का माले के साथ बैठा होता है सूरी के साथ बैठा होता है अपको पता है आपको पॉन सा जूस पीना लगाता है क्यों चाहिए पीनिया तो यह सिंपल से रमेडी लेकिन रिजल्ट्स बहुत अच्छे मेरिटेशन में योगी करते हैं और आप योग में भी करते ना कि आप भार के सास बहार चोड़ के बंद लगा लेते हैं यहां पर अंदर शास लेते हैं और यहां पर सास लोकत कर क्यों रहें आपको क्योंकि जहां जहां पर ऑक्सिजन नहीं है वहां वहां पर आपको पहुंचा लेते हैं तो यह जो आठवगर है ना यह मेडिटेशन से सासों के कंट्रोल से और योगी भी इसी तरीके से उमर बढ़ा लेते हैं अपनी प्रान वायू रोक्के अब प्रास लेन का पैटन कैसा है वह आपका नक्षत्र बताता है उससे आपकी आयू डिसाइड होती है जब आप ब्रीधिंग पैटन कंट्रोल कर लेते हैं उसके बाद से आपको यह पता चल जाता है कि मेरी आई यू बढ़ सकती है यहां से योगी जैसे ही करते हैं आठवगर हौं जहां जहां के बैठेगा बहुत ध्यां सुनेगा हौं पर आगकी खत्म करेगा क्योंकि न यही चीज का इंक न तब तक अप दुखिघू गों होगे जब इसका ही ज्ब आपको मिट्राना चीज खतम होता है, नई जिंदगी चालो होती है, ब्रेकश आते हैं, जैसे कि चंदर केतु साड़े बैलिस के वाद या तो स्टेटस बहुत डिफरेंट होगा, हेल्थ बहुत डिफरेंट होगी, शाइनी हेल्थ का कारक है, दुख का कारक है, जा फिर सडल नीची आ जाए जाए, डिपेंडिंग कि उस धूम केतु को, जो कि केतु आठवा गर है नो धूम केतु की तरह बहुत जरूरी है, आठवे गर का मालिक, अगर अगर किसी ऐसे ग्रह के साथ बैठें, जो की सुराशी हो, उच्छ हो, या फिर ऐसा हो कि, क्योंकि आठवे गर की ना अपनी आप नहीं चलते, ध्यान रखेगा, दो, बारा और आठ, इनकी ना अपनी आप नहीं चलेगी, य अगर आठवे गर का मालिक किसी ऐसे ग्रह के साथ बैठता है, जो की सुराशी हो, अपने घर में हो, उच्छ का हो, दिखवली हो, तो यह बहुत ताकत वर आठवा घर है, आठवे घर का पैटन्स ब्रेक करना, इनकी हैबिट बन जाती है, आठवे घर में उच्छ का घर मिल अगर आप राहु इच्छ के साथ पैदा हो, ग्रैंड फादर के जमाने से हिजद मिलेगी, बहुत प्रॉमिनिंट हाउस के साथ पैदा हो, माल लीजिए कोई बच्चा पैदा हुआ, उसका ना कोई भी प्लानेट आठवे घर में और आठवे घर की दशा में पैदा हो गया और जो लोग आपको सबसे अधा फ्रॉस्चेटर मिलेंगे उनका देखेजिएगा आठवा घर ना उनके सपने जो है ना वो जहां से मुक्ती होना चाहते है ना मुक्ती में उपाते है आठवे घर का मालिक चटे गरे बैठा हो लेकिन मजबूत हो ताकतवर हो अच्छे गर के अंधेरक अठेरे का मालिक धाटा है न जो प्रकाश में अब देखे इन घर यह हो अच्छा नहीं समस्ते है थी घर जहां पर इसकी नहीं चलती अंधेरे को न हमेशा उजादे से लगता है, पहला गर कहां पे जहां से संराइज सो रखा उस चाहिंगे, इस्टन होराईजन, यहां नहीं बनेगी, पांच्वा गर जो सूरे का अपना गर वहां नहीं बनेगी, नाइन्थ हाॉस यहां पे गरु है जो ग्यान देता है, जो हम रहेब को छोड़ते हुए काम करने में और को उपना यश आपना कोह बहुति क्लिव काम करतेDAY कि मेरे का फारक नहीं बढ़ता कि मिएको क्या मिलेगा नहीं मिलेगा मेरे फायदान उक्सान का मेरे बता नहीं पर मेरे को ये काम करना है दूसरों के लिए तो आपको 8 men जो लोग का माले जो लोग का लिच का मालिग को मत क्लिफे लिदे बंध ए लिग四 Along क tiet गर ककंड करना है आठिव करने आठवे घर का मालिक का क्या है एं इटेना मिल जाए की यहित्य आप्को क्लाण का mak Drink को इस पे ही कंट्रोल करना कि तीन नंबर का जो आठविकर का मालिक है वो शनी है आपको पता होना चाहिए कि आपने कब काम करना छोड़ना है और दूसरी चीज शनी की जितनी चीजे हैं जैसे की शराब हैं जो की समाज में नीचे जो हाथ से खाम करने वाले लोगे हैं आपके एंप्लोईज हैं उनका बह पर यह सब ना कैंसर की तरह हैं आपको उस ताइम पर नहीं चलता है वह दो देखा शनी आठ एंप्लोईज दीरे धीरे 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 खतम कर रहे होता है लेकिन एक दिन क्या होता है और तब तक इतना लेट हो जाता है फिर आपको लगता है कि मैं सदन डिसीजिजन दो और इनको हटाऊने असे ऐसे नहीं चलेगा हर दिन उसके लिए कोई ना कोई तो कि तरीके से अक्टिव तरीके से नहीं अक्टिव तो दूसरा गर है पैसिफ तरीके से उनको हटाना है आठवे घर का मालक जब कभी लगन में है तो आपको अपनी बॉडिका बहुत ध्यान अख अब चौड़ो सब कुछ अब कुछ नहीं काम करते हैं अगर यह मैरेज का कारक है शुक्र का कारक है तो फरी बूलेगा कि ठीक है अभी मैरेज थो दिन हो गया अभी कुछ और नहीं जेगे पर रहा करे रिए रिश्न बाते हैं बोर हो जाए मुक्ति चाहिए यहां से जो सब्हाना दूसरे गर में हैं वो आपकी ट्रॉबल्स को ब्डेकं करने के लिए कहां के मैठा है दूसरे हमे हैं तो पैसे अचिरे जाए मैने कि परिवार वाले आपके नहीं है और उनके साथ आप केतना भी अटाश्मिन रखो यहां से ही मुक्ति मिलनी है आप देखिए जब कुछ सन्यास लेता है आठवागर सन्यास करें जाता है नाइंध हाउस में गुरू है गुरू के मिलने से पहले गुरू की तयारी है जब करना जरूरी है आपको ज्यान का प्रकाश को पता नहीं चलेगा तो सबसे पहले बोलते हैं आप घर चोड़िये तो चंद्रमा चुट जाता है खाना चुटवा देते हैं चंद्रमा आपसे अपना देश चुटवाते हैं फिर बोलते हैं कि ईगो बहुत है तो मांगे खतम करवा देते हैं हर वो चीज जो आपके मुक्ती में बाधा बन सकती है उस हर चीज को दीरे-दीरे खतम करते हैं जब कभी भी आठवे ग्रह की दर्शा आएगी इनसान को मांसिक रूप से फीड़ा हो देती हैं और इसी किसे क्रॉनिक ट्रबल जाते हैं मोक्ष जो स्थ मैं तो यहां से निकलूं bucks कंगर है मैं तो यहां से निकलूं आगी आई में तो अगर आगए बरना है तो मैं यह आकर मुक्ति पाँगा पर आठवा घर जब तक नहीं आएगा आठवा घर कहता है कि मेरे को तो जितने भी चीज़े आपने बना लिया ठीक है में को सब कुछ भसम करनी है और यहां से मुक्ति चाहिए आठवा घर का अमारे दूसरे घर में परिवार से मुक्ति दिलवाने के पूरे तयारी करवाएगा, लड़ायां करवाएगा, उसके बाद जाके आपको तर्म में आएगा कि ना पैसा पिका माता है, ना परिवार पिका माता है, कुछ और सीज़ है, जो इन सब को छोड़ के जब आप जाएंगे, तो अपनो मुक्ति का हिसास हो आपको सही में लगेगा यार में को मुक्ति मिली है, सूर्य केतु सारे 35 साल में उमर देते हैं, आप देखिए जैसे ही फादर जाते हैं, या इगो चले आता है, या पोजिशन चले आती है, इनसान ना वो जाने के बोलता है, जो समझदार हैं वो ये बोलते हैं कि अच्छा और ये अच्छे के लिए हुआ है, क्योंकि अब आप बदली होके जाओगे, कहीं और चले जाओगे, या कोई और नया काम करोगे, नया बिसनस करोगे, वो आपको बहुत सुकून देगा, तो इस चीजे जाने से वो परिशान नहीं होते, आठवे घर का मालिक तीसरे घर मे नाम छूटेगा, क्रेडिट नहीं मिलेगा, आपके जितने भी टालेंट हैं, आप बहुत टालेंटिन होंगे एक काम में, वो बिलकुल खतम हो जाएगा उस साथ, जब भी ये दशा आएगी, और ये जो आठवे घर का मालिक जब तीसरे घर में हैं, ये एक तालिस साल की उ पर फलेत होता है, उस टाइम पर आपको लगेगा कि अच्छा हुआ, ये छूट गया अभी मैं धंग से कुछ काम कर सकता है, अमें कुछ पाथ ब्रेकिंग कर सकता है, अमें वो बंधन टूड़ी है तीसरे घर का, आठवे घर का मालिक जब कभी चौथे घर में आता है, ऐस ये भी दिखाता है कि आपका जो दुआएं और बदुआएं लैंड से रिलेटेड हैं, घर से रिलेटेड हैं, बहुत ध्यान से काम करना है, आठवे घर का मालिक तीसरे घर में हैं, किसी को जूटी ख़बर नहीं देनी, क्योंकि ये प्रॉमिनिंट है आठवे घर में तीस यह आठवेगर का मालक तीसेगर में है तो ऐसे ब्यक्ति ना आठवेगर के बहुत स्पेशल चीज है कि आठवेगर न आपको बाल की खाल नेकाने की capabilities देता है वो इतना sensitively सोच सकता है और यह brilliant combination बनता है stock market traders के लिए speculation वाल लोक लिए astrologers के लिए और लगातार सोचने के लिए मैं और क्या सोच सकता हूँ out of the box में कैसे सोचना है out of the box में कैसे सोच सकता हूँ आठवे गलग का मालिक पांच वी घर में आता है अच्छा combination है पर ना वक्र है दिमाग की कि दुनिया सोचती है कि मुसिबत के इंदर इस विक्ति पर शायद मुसिबत आई होगी यह विक्ति सोचता है अच्छा है इस अब छूटे हैं मैं तो और जादा खुश होगे आठवगर का मालिक पांच वर यह विक्ति अपने आपको जब इनको लोग बुरा-बुरा कहते आपको अच्छी बात आप जिसमान में आगया है कि मैं ही ऐसा हूं तो आप आपको नहीं आने के ज़ए क्योंकि आठवगर आइसोलेशन मानता है अब देखे कर जितने वी अच्छी लोग होते हैं जितने अच्छे सेंट्स होते हैं वह बिशा बोलते हैं कि मैरे पास मेरे पास कुछ नहीं है क्योंकि भीड कम करनी है कि आठवी घर का मालक पांचवी घर में ऐसा कॉम्बिनेशन है कि वह साड़े 33 साल में आके फर्यत होता है लेकिन ना उसका रुखता नहीं है उसके बाद ना फिर इनका स्टॉपिंग ने इनके फेम का लेकिन तेतिस फेम नहीं मिलेगा आठविगर का मालक छटे घर में हो मैंने बुला दिश्मन को नुपता देते हैं चुन-चुन के मारना हो पूरे कोल के अंदर जितनी बीमारियां हो सब को बलता है कि इसको एज़िक करना है मैं दवाई देख आता हूं डॉक्टर्स के लिए ऐसे ना जितनी भी अग्ष एक साल तक मैनत करी दोनों टीम ने अच्टर पंकच ने उन्होंने सब को छोड़ दिया और वो जो साइक्रोजिस के पास जाते हो चोड़ दिया उसके अग्षार बच्च बच्च बोला एक साल का ट्रीट्मेंट है पंदरा साल बाद पहली बच्चा बोला है उसमे एक भी बच्चा का एकर फीडबाक आ रहा है ना मेरको कि यह बच्चा बोला पंदर साल में परतानी कितने ऐसे फीडबाक्स आते हैं लेवर स्टेज थी पे है एक पड़िलर डिजीज के अंदर इसके ने डॉक्टर से मूला यह नहीं होगा ठी वो नाचुरली कियर हो गया चे मने लगे लगाता है उस लीबर वल्ली डिजीज के लिए तो योगतंतर में ना फिर अश्टालॉजी और योगतंतर मिलता ए ना और इसकी लिए ना हमने उसको फ्री कर रखा है आई अटिकल कंसल्टेशन या अयर्वेदिक फ्री यें उसका लेंक या वेबसाट प्व वो फ्री आफ कॉसम प्रवाइड करते हैं सकते हैं ताकि एकली सर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता अब इसके नहीं देरा टू वेस हमेशा मैं बोलता हूं कि मेरी टीम नहीं को ला सर बहुत लोड हो रहा है लोग फ्री में सिर्फ ऐसे दिखाने आ रहे हैं और जब क्यों अफोर अब नहीं कर सकता उसके फ्री हैं और और कोई दवाइं भी फ्री में उना एंहीं पर कि बौल सकता हैं आथ वेकर का मालख जब कभी छब वे हैं ऐसे लोग बनते हैं से लुड इ Olympics वन्त टे जो बनते हैं व्रूर्यर तो आज की दिट में उन्होंने मैं जब लगातार मेडिकल अस्रोजी पढ़ रहा हूं और मैं उसे सीख रहा हूं कि प्रोटीन किस तरह के से डाइजेस्ट होता है शुगर क्या करता है मैगनीसियम करता है और अस्च प्राइसिस कैसे होता है यह सारी चीजे इसलिए सीखनी प ने इटे लोड जब सेविन्थ हाउस में जाता है तो अब यह मैरेज का घर है संधी गणी गर आठव गर आइसलेशन है अथा गयाता है अधिकले रहना है ऐसा वेक्ति ना स्पाउस को साथ रहने में बहुत हिच की जाता है आठवी गर का माले को साथ वे घर में और इसकों अगर एफ्लिक्शन आ जाए तो सिक्ष्व प्रॉब्म से अधिकले अब यही एक ऐसा कार्मिक पार्टनर जा सोल पार्टनर जो इसी में मिलते हैं क्योंकि आपका वो क्रॉनिक प्रॉब्लम या वो है वो साथ वे गर से आता है वो स्पाउस के थू ही हलोगा यह स्पाउस क अधिक बन गया साथ और राट तो शादिग्या जातों राइज है इसकी से बतल जाता है शादिग्या जातों एक्स्ट्रीम राइज करेगा एक्स्ट्रीम डाउनफॉल पे लेकि आएगा मेजर चेंज अफ्टर मैर्ज आठवेगर का मालिक साथ वे गर में हो आठवेगर मे लाइफ में कितने भी आएं यह कभी भी ना घबराते नहीं तो उसी चीज़ ना खल्चा करने के अंदर नहीं कंजूसरे करते है एज बहुत अच्छा मिलता है अगर यह अफ्लिक्शन में नहीं जाए पाप कत्री में नहीं जाए समझ बहुत अच्छी देता है डीपर माले का आठवेगर में है तो जितनी भी ऐसी चीज़े हैं जो जमीन के नीचे से निकलते हैं जैसे कि आपका स्टोन्स हो गए यह सब कि सब चीज़े ना आठवेगर से आती है अब आठवेगर के अंदर से जब उसका क्नेक्शन टेंथ हाउस साल तब प्रफेशन में जाता इट लड़ ना एंधा आउस ना भागी के स्थान में यह तरह खाऊस अच्छा नहीं क्योंकि भागी को कम कर रहे है फैमिली को कम कर रहे है अपी गुरु को हटा रहे है और ना अन्धकार लेकर जा रहे है अवेगर अज़े को इसे विक्ति को गुरु मिलने में बहुत दे करें कि एक लिमिट बर आके देस जब इसक्राइब ऑब इसको प्रेज करें बड़े लोग फिर्ज नी करें बड़े लोग हेल्प नी करें आठवे गर से चय ना पार पाने के लिए आपको गुरु चाहिए क्योंकि ना यह यहां से अगर यहां पर आपको इसको पार करना है ना आपको कोई ऐसे वक्ति चाहिए जो अलड़ी सिल्फ रिलाइज जो वो जब 9th house में आके बैठ रहा है तो वहां पर ना गुरू को help नहीं कर पारा गुरू उसको गुरू बता भी रहे है तो उसने ब्लॉकेज कर रहा है आठ को गर ना अगेन इसलेशन है ब्लॉकेज है तो help नहीं कर पारे है तो डूंड कहीं और रहे है ऐसा से लोग देखेंगे आप जो बूलेंगे मेरको ना अच्छे गुरू नहीं मिल सकते हैं कि मेरा मेरको तो हमेशे खराब गुरू मिलते हैं कि मेरा 9000 है तो कमी ना कि सामने वाले भी आप में कि अब को सद्धगु गुरू के फॉलोवर बिल जाएंगे बहुत अच्छे जो इनको पॉल गते हैं उनके कृट एक्षानि सद्गु में नहीं दोनों जो मान रहा है उसको मिल रहा है जो नहीं मान रहा है और वो किसी भी उसके लिए है किसी भी सेंट क्ली है आपकोई भी सब्सक्राइब के ए जोजा आपको पहला नहीं होगा से अपको भला सौन्गे त्रस पर momentum सब्सक्राइब वो करना पड़ता है आठवेगर का माल का मालेक जब दसवेगर में है आप इस हम अ इस पर मैं दसवेगर में घरा Shk directement इसके इसको इसके फादर को बोलने इसके फादर को यह काम करें नहीं करेगा इसकी बाइप बोल दे कर ले नहीं करेगा ऐसे विक्ति को जब तक फ्री हांड नहीं मिलता ना तब तक काम नहीं कर पाएगा आठवेगर का मालिक ग्यारवेगर में है इन्हेरिटेंस से गेन मिलता है मतलब इंशुरेंस का पैसा और इसके इंदर जितने भी ऐसे सडन गेंज होते हैं यह बहुत अच्छा पैसा होता है वह आठवेगर का मालिक ग्यारवेगर एठ लॉड इंट्वेगर बहुत अच्छा है क्योंकि तीनों के तीनों चार अट बारा मुक्त सान है और मुक्ति की तरफ लेगे जाता है ऐसे विक्ति को क्रॉनिक ट्रबल्स खतम हो जाती है आठवेगर का मालिक बारवेगर में हो ऐसे विक्ति को इस दशा के अंदर वोलता आठ यहां पर स्पीड-ब्रेकर के तरह है आपका खतं करेगा और उखतम करने के बाद काएगा आप यहांसे जाओ इसको पहले पार करने जाना है नाहिन है सारगर में आठवेगर में इस तो आपको मुक्ष के लिए भी बूलेगा एगो चोड़ो ऑ बिलकुल जीरो पर जा ज्ञान का कारत है बरस्पती आपके लीनेज के अंदर ये दिखाता है कि आपका समाजिक सर्कल कैसा रहा होता है समाज में बदनामी देगा या नाम देगा ये बरस्पती बताएगा आठवे घर का माले का गर बन जाएगा शुक्र है तो वाइफ रिलेशन्स मनी इन सब चीजों में बताएगा इसी तरीके से हर घ्रह का कारकत्व है वो अपने कारकत्व को आठवे घर में मिला लेगा अब जो इस घर को रूल कर रहा है वो बताएगा कि देखो मैंने तुमका तुमारा एगो बिल्कुल जीरो कर देन सर ही इगो है एक करिच्वर होता है बाल हटाने का वो भी इगो हटाना है इगो जब हट जाता है आपका आपका सर हट जाता है आप अपनी बुद्धी चलानी बंद करते हो जब आप सरेंडर हो जाते हो जब आप सर जुकाते हो ना मंदर में जाके और दंडवत प्रणाम कर सारी गुखतम हो जाती है जब आप गुरू की मिट्टी पैरों की मिट्टी सरके सर्पे लगाते हूं कर देता है परिषानी क्या है कि आप अपनी युद्ध भगवान के समने भी खतम निकार जाता है आप वहां पर हम दोते कि मैं वियाईई पी लएंच चाहिए तभी में अं आपको ट्रबल करेगा जब तक आप उसमें इगो लेने की कोशिश काते रहेंगे इसलिए शंक्रशाजी ने लिखा कि करतल भिख्षा तरतर वासा तदपिना मुंचती आशा पाशा कि मैंने वह महात्मा देखे जिन्नोंने हाथ पे लेके अन खाया जो पेड के नीचे रहते ह और उसके बाद भी ना आशाओं के पास से मुक्त नहीं होते है उसके रह इतनी आशार गहते है कि मेना महां चाही तो आशाओं के पास मुक्ती पाने की लिए फीकोगा। बॉत मुशने जो की बहुत मुश्किल काम में नहीं हidentified begin with G Hutch औक पढ़ती है और यही आठवागर ना मैं बोलो आठवागर से लिटेट डी को में पढ़ती है जितना आजद रखेंगे न वहीं पर जुकना पड़ेगा ध्यान दखेगा वहीं पर नाक रगणनी पड़ेगी यही आठवागर है तो I hope कि यह लिक्षेसर में आया होगा understanding आयोगी चार्ट के इंदर कहां पर कौन सा chronic trouble है कैसे solve करना है और I'll see you guys next time. Thank you. Bye-bye.